Hello everyone, good morning India. आप सभी लोगों का स्वागत है आपके इस channel पे। तो आज का टॉपिक बड़ा इंटरेस्टिंग है कि एक सफल व्यक्ति वह, वह है जो औरों द्वारा अपने ऊपर फेंके गए ईंटों से एक मजबूत नींव रख सकता है। इसका मीनिंग अगर आप ध्यान से सोचोगे तो आपको, आपको कोई क्रिटिसाइज अगर कर रहा है तो आपको ना बहुत स्ट्रांग होना होगा। मैक्सिमम लोग ना क्रिटिसाइज को ना झेल नहीं पाते, वो थोड़ा टफ होता है कि कोई आपको ख़राब बोले, आप कैसे अपने बारे में ख़राब सुन सकते हो। लेकिन आपको अगर बहुत आगे बढ़ना है तो आपको सीखना होगा, लर्न करना होगा। कई बार ऐसा होगा ज़िंदगी में, बहुत सारे एस्पिरेंट के साथ होता है, इन जनरल प्रोफेशनल लोगों के साथ होता है कि आपको कोई क्रिटिसाइज कर रहा है तो आपको ये ध्यान देना होता है कि आपके बारे में बात तभी होगी जब आप में कोई बात है। हमेशा उन लोगों के बारे में बात होती है जिन लोगों में कुछ बात होती है, पॉजिटिव वे में हो चाहे नेगेटिव वे में हो। लेकिन मैं बोल रहा हूँ कि अगर आपको पता है कि आप एथिकल हो, अगर आपको सेल्फ बिलीव है कि yes I am doing very good, मैं कुछ गलत नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि इंसान को पता चल जाता है इंटरनली कि वो गलत है कि सही है, अपने पॉइंट जरूर वो खोजते रहता है। तो अगर आप सही हो तो दूसरे के जो, जो दूसरे लोग क्रिटिसाइज आपके ऊपर कर रहे हैं उनको पॉजिटिव वे में लेना चाहिए। और उन्हीं क्रिटिसाइज जो आपके ऊपर कर रहे हैं, जैसे बोलते हैं ना कि आपके ऊपर पत्थर फेंक रहे हो, उसी से आप पूरा का पूरा एक इमारत बना दो। आपके ऊपर फेंके गए जो, जो, अ, जो एक सफल व्यक्ति वह है जो औरों द्वारा अपने ऊपर फेंके गए ईंटों से एक मजबूत नींव रख सकता है। तो आपके ऊपर कोई अगर ईंट फेंक रहा है तो आप एक पूरा का पूरा वॉल बना दो। तो मैं बोल रहा हूँ कि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है कि आप कैसे चीज़ों को एक्सेप्ट करते हो, कैसे चीज़ों को लेते हो। और आपको, और आपको ना इससे ना बहुत माइंड सेटअप बहुत स्ट्रांग होना चाहिए जब आप कोई आपको क्रिटिसाइज करता है। तो मैं, मैं अपना एक एग्जांपल दे रहा हूँ कि, अ, मैं जब शुरू में पढ़ाता था, क्योंकि मेरा आईटी बैकग्राउंड से हूँ, मैं इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी से मैं बी कंप्लीट किया हूँ, तो मेरे को लोग बहुत क्रिटिसाइज करते थे पहले कि ऐसा पॉसिबल ही नहीं है कि एक आईटी ब्रांच वाला लोग इलेक्ट्रॉनिक्स इलेक्ट्रिकल को पढ़ा सकता है, उनके बी के सब्जेक्ट पढ़ा सकता है। फिर मैं GATE की क्लास पढ़ाता था इलेक्ट्रॉनिक्स इलेक्ट्रिकल वाले को, तो लोगों को लगता था तो गजब ही हो गया, मतलब ऐसा तो हो नहीं सकता ना कि आप आईटी ब्रांच से लेके आप GATE पढ़ा दोगे, GATE, GATE की क्लास थोड़ी ले सकते हो आप ई सी डबल ई वाले लोगों की। तो लोग बहुत क्रिटिसाइज करते थे और, अ, मेरे को स्टूडेंट लोग बताते रहते थे कि हम लोग को बहुत बोलते रहते कि आपको, आप कैसे चले जा रहे हो, जिसका ब्रांच ही इलेक्ट्रॉनिक्स इलेक्ट्रिकल नहीं, उस ब्रांच वाले ब्रांच जिसका नहीं है वो कैसे GATE पढ़ा सकता है, तो इम्पॉसिबल चीज़ है। तो मैं इसको ना पॉजिटिव वे में लेता था, मैं सोचता था कि सही बात भी है, उनकी जो बात है उसमें गलत, गलत बात नहीं है, वो अपने एंगल से देख रहे हैं, लेकिन मेरे को इस बात को प्रूव करना है कि यस आई कैन। तो मैं और पढ़ता था और वर्क करता था। मैं सोचता था कि मेरे को ना अपने आप को एक ऐसा एक टीचर बनाना है जो कि, जो कि जब डिलीवर करे तो उसमें कुछ बात हो, उसमें कुछ मैजिक हो, अपने कंटेंट को इतना बेहतरीन करना है कि लोग सोचे कि क्या गजब का रिप्रेजेंटेशन है, क्या गजब का थॉट है, क्या कनेक्टिविटी है। तो मैं और पढ़ता था, और क्योंकि मैं एक नॉर्मल स्टूडेंट से ही टीचर बना था, तो एक बहुत ही बेसिक स्टूडेंट, तो मैं अपने कंटेंट को इम्प्रूव करने की बहुत कोशिश करता था, कनेक्ट करने की कोशिश करता था, एनालिसिस करने की कोशिश करता था। तो मैं कभी भी ना डिमोटिवेट नहीं होता था जितने लोग मेरे को क्रिटिसाइज करते होंगे। तो वो लोग अब तो नहीं करते होंगे, अब तो पूरा यूट्यूब में सब लोग देख सकते हैं। तो लेकिन उस ज़माने में मैं उस उस क्रिटिसाइज से अगर डर जाता, अगर मैं उस चीज़ को नेगेटिव वे में लेता, तो फिर मैं किसी कॉलेज में ऐसे टीचर अप्लाई कर देता और फिर मैं यहाँ इस जर्नी को यहाँ तक नहीं पहुँचता, या फिर मैं इस फील्ड को ही छोड़ के कोई दूसरा फील्ड अप्लाई कर लेता, दूसरे फील्ड में चल जाता। मेरा बी एस एन एल में हो गया था तो मैं दूसरी जगह जॉब करते रहता। लेकिन मेरे को ये जो क्रिटिसाइज कर रहे थे मैं इसको ना पॉजिटिव वे में ले रहा था और मैं इसको एक गोल बना लिया था, अपना एक विजन बना लिया था कि नहीं यार अब तो मेरे को बेहतरीन करना है, क्योंकि कोई मेरे पे फोकस कर रहा है, उनको लग रहा है कि ऐसा पॉसिबल नहीं है। तो मैं मानता था कि हाँ ऐसा पॉसिबल नॉर्मली नहीं होता है, लेकिन मेरे को लगता था कि मेरे को ना एक वो करने का मौका मिल रहा है जो कि लोग मानते हैं कि ऐसा नहीं हो सकता। तो मैं ऐसा सोचना चालू किया और अपने एफर्ट को बढ़ा लिया, कंसेप्ट को और क्रिएट करना चालू किया, तो इसका मजा है। तो जब भी लोग आपके ऊपर कुछ क्रिटिसाइज कर रहे हैं और कुछ बोल रहे हैं कि नहीं आप नहीं कर सकते हो, आप में दम नहीं है, बहुत सारे लोग बोलते हैं कॉलेज में, कई बार टीचर बोलता है स्टूडेंट में कि तुम्हारी औकात नहीं है, तुम कर पाओगे, गेट कर पाओगे, बी का पेपर नहीं निकल रहा है, सिक्सटी परसेंट बन नहीं रहा, तुम गेट निकालोगे। ऐसा कई बार होता है। कई बार हमारे रिलेटिव्स लोग हंस देते हैं कि अच्छा तुम एम टेक के लिए पढ़ रहे हो, अच्छा लगता है तुमको गेट निकाल पाओगे, ऐसा बहुत बार होता है। हमारे फ्रेंड सर्कल में होता है, क्योंकि हम बीए में बहुत होशियार नहीं है, हम हम यूनिवर्सिटी टॉपर नहीं है, तो हम किसी को बोलते हैं कि गेट कर रहे हो तो एक दो लोग हंस देते हैं कि हाँ भाई तू ही गेट निकाल लेगा, ऐसे करके करते हैं ना मतलब। तो डिफरेंट तरीके से लोग देखना चालू कर देते हैं जब आप कुछ बोलते हो। तो इसको ना नेगेटिव वे में नहीं लेना चाहिए, किसी टीचर के बोलने से डिमोटिवेट नहीं होना चाहिए, किसी रिलेटिव्स के कुछ अगर वो स्टेटमेंट दे रहा तो उसे डिमोटिवेट ना हो, इसको ना एक पॉजिटिव एनर्जी बनाओ, लोगों का जो क्रिटिसाइज है इसको पॉजिटिव एनर्जी बनाओ। और, और एक लंबा सफर तय करने के लिए ज़रूरत होती है क्रिटिसाइज करना, क्योंकि आपके पास कुछ होना चाहिए ना कि कई बार हो सकता है कि लोग बोलते हैं कि अपने लिए करना चाहिए, अपने को क्या करना किसी से, लेकिन कई बार कि कई बार जो लोग आपको अपोज करते हैं उनको दिखाने के लिए आपके पास जो एनर्जी आती है ना वो बहुत ही पॉजिटिव वे में आपको कलेक्ट करना चाहिए, क्योंकि आपको पता है आप, आपका मन नहीं कर रहा लेकिन आप चाहते हो कि करना, क्यों? क्योंकि कुछ लोग बोल रहे हैं नहीं कर सकते, तो आप भी नहीं कर रहे क्योंकि वो लोग तो जानते थे कि आप नहीं कर पाओगे। तो कुछ लोगों का समझना कि आप नहीं कर सकते हो, कुछ लोगों का बोलना कि आप नहीं कर सकते हो, ये आपको पॉजिटिव एनर्जी देता है कि अच्छा ये बोल रहा है तो मैं मैं भी तो नहीं कर रहा हूँ, तो बात तो बराबर हुई ना। इसका मतलब इसको पॉजिटिव एनर्जी के साथ लोग और डेडिकेशन के साथ एफर्ट करते हैं और एकदम जान लगा देते हैं। तो इन सब चीज़ का मजा है। जिस दिन आप सक्सेसफुल होंगे तो लोग शॉक्ड हो जाएंगे, लोग सोचेंगे क्या हो गया, ऐसा तो हो ही नहीं सकता। तो कई लोग इसलिए मेरे को शुरू में डिसलाइक करते होंगे, आज भी डिसलाइक करते होंगे कि आ, इसकी ब्रांच ये नहीं है तो ये कैसे पढ़ा देता है, ऐसा पॉसिबल नहीं है, ऐसा ऐसा होता ही नहीं, नॉर्मली ऐसा नहीं होता है, तो ऐसा कैसे होता होगा। तो ये सब चीज़ को ये सब चीज़ को पॉजिटिव वे में लेना चाहिए। अगर आप में अगर आप में कुछ बात है, अगर आप में एनर्जी, आपके इंटरनल आपके थॉट जो है वो बहुत ही बेहतरीन है और आपको लगता है कि आप एग्जीक्यूट कर सकते हो, तो आपको अपने पे बिलीव करना चाहिए। और इन सब चीज़ों का आंसर देने का मजा क्या पता है? सक्सेस, सक्सेस, सक्सेस। एक आप एक अच्छे सक्सेसफुल पर्सन बनते जाओ, लोगों को आंसर मिलते जाएगा, लोगों को आंसर मिलते जाएगा। लेकिन अपने माइंड में बात रखो कि लोग क्रिटिसाइज कर रहे थे इसलिए मेरे को करना जरूरी है, तो ये आपको डेडिकेशन दे रहे हैं।
ये आपको ना, आपको समझ रहे उकसा रहे अच्छा करने के लिए, तो कितनी अच्छी बात है। कोई आपको अगर उकसा रहा है, कोई फायर लगा रहा है आपके में, समझ रहे हो, और तो सोचो मतलब कि क्रिटिसिज्म कितना इंपॉर्टेंट होता है। तो मैं हमेशा ना क्रिटिसिज्म को ना बहुत अलग वे में लेता हूँ कि कोई फायर लगा रहा है तो क्या बात है, मतलब हम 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 लोग को चैलेंज कर रहा है, कोई हमारे पोटेंशियल को जानने की कोशिश कर रहा है। तो देखो अभी मैं, अगर आप लोग अगर मेरे को फॉलो करते होंगे तो मैं लाइव क्लासेस पंद्रह पंद्रह घंटे, चौदह चौदह घंटे तक यूट्यूब में लाइव क्लासेस लिया। वो कैसे लिया? क्योंकि कुछ लोग सोच रहे थे कि GATE ACADEMY डाउन होने वाली है, GATE ACADEMY डाउन होने वाली, कुछ लोग चले गए GATE ACADEMY से, अब GATE ACADEMY का क्या होगा, GATE ACADEMY क्या होगा। देखो मैं जैसे ही मैं लाइव क्लासेस लिया चौदह से पंद्रह घंटे का, लोगों के मैसेज आना चालू हो गए, सर कुछ नहीं होगा सर, आप GATE ACADEMY को सर एकदम बना के रखे होगे सर, किसी के जाने जाने आने और जाने से कोई फर्क नहीं पड़ता। तो ये जो बिलीव है ना, इसको इसको करना पड़ता है। और मैं क्यों कर पाया आपके पास, क्योंकि कुछ लोग सोच रहे थे कि आप क्या करोगे, आप क्या करोगे। तो देखो फिर मैं अपने में पोटेंशियल किया। कई लोग सोच रहे थे कि भाई अभी तो इनका हेल्थ वाइज भी ये लोग थो, थोड़े से डाउन है, बीच बीच में इनका हेल्थ वाला पार्ट भी सुनने में आ रहा था, तो मेरे को लग रहा था कि नहीं, मेरे को अपने आप को रिप्रेजेंट करना है। तो लोग जब आपको चेक करना चाहते हैं ना, तो आपका डेडिकेशन पोटेंशियल एकदम निकाला करो बाहर, इसका मजा है। तो जब कोई ईंट फेंक रहा है ना, तो उस ईंट को जमा करते जाओ, उससे अपन नींव बनाएंगे, उससे एक वॉल बनाएंगे, समझ रहे हैं, एक ऐसी वॉल बनाएंगे जिसको लोग क्रॉस भी नहीं कर पाएंगे। इसी का मजा है। तो आप कभी भी ना, कई लोग बोलते हैं कि सर डिमोटिवेशन आ रहा, नहीं यार, इन सबको पॉजिटिव और motivation के फॉर्म में लो, ठीक है। इस चीज़ को हमेशा ध्यान में रखोगे। कई बार आपके पेरेंट्स आपसे एक्सपेक्ट नहीं कर रहे, वो, वो बोल रहे हैं कि तुम कर पाओगे, वो अपना हम, हमारा हमेशा भला चाहते हैं, लेकिन फिर भी कभी-कभी वो हमको अपोज इसलिए करते हैं कि हम लोग थोड़ा सा अलर्ट हो जाए। तो कई बार वो बोलते हैं। तो हमको ज़िंदगी में ना हमेशा कोई अगर आपको अपोज कर रहा है, कोई अगर आपको कुछ टॉन्ट मार रहा है, उसको एनर्जी बनाओ और उस एनर्जी के साथ आगे बढ़ो, ज़िंदगी में हेल्प करता है। तो क्रिटिसिज्म से ना आप डिमोटिवेट मत हो, ये बिग motivation का काम करना चाहिए, क्योंकि सच में बिग motivation ही है। क्योंकि क्रिटिसाइज आपको कर रहे हैं ना, तो आपको बोल रहे हैं आप नहीं कर सकते, बोल रहे हैं आपकी औकात नहीं है। इसी का तो मजा है कि क्या हम हैं, क्योंकि एक इंसान में कितना पोटेंशियल है कोई नहीं जान सकता। एक इंसान में बहुत पोटेंशियल होता है, बस उसमें आग लगने की देरी है। तो एक इंजीनियर को कोई अगर आग लगा दे तो फिर तो गजब कर सकता है, ठीक है। ऐसे आप इंजॉय करते रहो, ऐसे मैं टॉपिक लेके आते रहूँगा। और गुड मॉर्निंग इंडिया को आई होप आप इंजॉय कर रहे होंगे, आपकी ज़िंदगी में चेंजेस आ रहा होगा। आप हमेशा कमेंट्स में बताते रहा करो कि आपकी ज़िंदगी में कितने पॉजिटिव चेंजेस आ रहे हैं, हमेशा आप बताते रहा करो, क्योंकि आपके जो पॉइंट्स होते हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं। तो आपका फीडबैक बहुत इंपॉर्टेंट होता है। व्हाट्सअप का स्टेटस लगाया करो, फेसबुक में शेयर कर दिया करो अगर आपको लगता है तो, इंस्टा में भी शेयर कर सकते हो अगर आपको लगता है तो। बस मैं चाहता हूँ कि ये जो ये हमारी जो जर्नी चालू हुई ना 2021 में, जो मैं न्यू रिजोल्यूशन के साथ आया हूँ, तो मैं बेटरमेंट चाहता हूँ लोगों का कि एक स्टूडेंट जिस भी जगह पे उसका बेटरमेंट हो, एक प्रोफेशनल पर्सन जिस भी जगह पे हो बेटरमेंट हो, ऐसे इंसान उसका बेटरमेंट हो। तो मैं ट्राई करते जा रहा हूँ डे बाय डे कि और मैं अपने में भी बेटरमेंट लाऊं और लोगों में भी बेटरमेंट लाऊं, ठीक है। Okay, thank you, love you all.